Welcome to study English with Nitin sir दोस्तों, और मैं हूं shubhamsir। आज हम इस वीडियो में कंजक्शन के पार्ट थ्री के बारे में बात करते हैं, बात करने वाले हैं। अगर आप लोग कंजक्शन का पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखे हैं तो आप पार्ट वन और पार्ट टू जरूर देखें। अब मैं पार्ट थ्री बताने के बाद आप लोगों को कंजक्शन के प्रीवियस ईयर के एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो हमारे सब एग्जाम में पूछे गए हैं। तो अब हम चलते हैं अपने कंजक्शन के पार्ट थ्री के पॉइंट्स को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला, हमारा पहला रूल्स क्या है? Use of the same, the same as और द सेम दैट का यूज हम कब करते हैं। देखिए द सेम एज का यूज हम कब करेंगे, द, द सेम यूज का यूज जब हम कब करेंगे, जब मतलब द सेम के बाद जो वर्ब होगी वो क्लियर नहीं होगी, स्पष्ट नहीं होगी, तब हम द सेम के बाद एज का यूज करेंगे। हम एग्जाम्पल में देखते हैं, एग्जाम्पल में हम लोग को ज़्यादा समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे द सेम है, द सेम है, इसके बाद हमको वर्ब देखना है। तो ये बुक हमारा नाउन हो गया, ये हमारा प्रोनाउन हो गया, तो इसके बाद हमको वर्ब कहीं दिखाई नहीं दे रहा। इसका मतलब वर्ब इज नॉट क्लियर। कहाँ है वर्ब इज नॉट क्लियर है ना, वर्ब नहीं क्लियर है, तो हम द सेम के बाद क्या कर देंगे, एज का यूज कर देंगे। तो आप लोगों ने देखा कि द सेम ये है, तो इसके बाद एज का यूज कर दिया गया क्योंकि यहाँ पे वर्ब क्लियर नहीं है। तो द सेम के बाद जब वर्ब क्लियर नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, एज का यूज कर देंगे। और देखते हैं द सेम के बाद दैट का यूज कब करेंगे। द सेम के बाद दैट का यूज हम कब करेंगे, जब वर्ब हमारी क्या होगी, क्लियर होगी। एग्जाम्पल में हमको ज़्यादा समझ में आएगा। एग्जाम्पल हम देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है कि this is the same book that I wanted. देखिए यहाँ पे द सेम आ गया है, इसके बाद नाउन, प्रोनाउन और नहीं नाउन है, ये कंजक्शन है दैट, और ये प्रोनाउन है, और यहाँ पे देखिए वर्ब आ गया है। तो वर्ब क्या है, वर्ब ये क्लियर हो गया है। तो द सेम के बाद जब वर्ब क्लियर है तो हम यहाँ पे दैट का यूज कर देंगे, जो हमारा कंजक्शन है। ठीक है, आप लोग को समझ में आ गया। तो आप लोग द सेम के बाद जब वर्ब क्लियर नहीं होगा तो आप लोग एज लगा देंगे, और जब द सेम के बाद वर्ब क्लियर होगा तो हम क्या लगा देंगे, दैट लगा देंगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, यह दो सब्जेक्ट, यह दो सब्जेक्ट, यह दो सब्जेक्ट को as well as, as well as हो गया, विथ हो गया, अलोंग विथ हो गया, एंड नॉट हो गया, इन एडिशन टू हो गया, बट हो गया, बिसाइड्स हो गया, एक्सेप्ट हो गया, रैदर देन हो गया। अगर जो दो सब्जेक्ट को इन सारे वर्ड्स से जोड़ा जाता है या और सारे वर्ड्स हैं जो जोड़ा जाता है तो हम क्या करते हैं, जो हमारा वर्ब होगा, जो हमारा क्या होगा, वर्ब होगा, जो हमारा वर्ब होगा उसको हम क्या करेंगे, उसको हम पहले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग सेट कर देंगे। देखिए ये वर्ड्स तो होंगे ही, ये वर्ड्स हमारा प्लस का काम करेंगे, इसके पहले एक हमारा सब्जेक्ट होगा, इसके बाद सब्जेक्ट होगा, तो जो हमारा यहाँ पे वर्ब लगेगा वो इसके अकॉर्डिंग लगेगा, ना कि इसके अकॉर्डिंग। और ये फिलहाल सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का टॉपिक है, तो हम आपको इस कंजक्शन में बता देना क्योंकि ये कंजक्शन में भी आ जाता है। तो देखते हैं सब्जेक्ट के अनुसार होगा। इसका, इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं। देखिए इस पे क्या है, Chiku, Chiku as well as, as well as से जुड़ा हुआ है, Chiku as well as his parents, parent sorry. तो यहाँ पे एक सब्जेक्ट ये हो गया और एक सब्जेक्ट ये हो गया। तो हम क्या करेंगे, पहले वाले सब्जेक्ट के अनुसार यहाँ पे वर्ब का यूज कर देंगे, जो कि चीकू एक सिंगुलर है, तो हमने यहाँ पे इसका यूज कर दिया है। नेक्स्ट हमारा क्या है, ही, देखिए नेक्स्ट हमारा क्या है, ही है और एंड not से इसको हम कनेक्ट कर दिए हैं और यहाँ पे his friends हो गया। अब देखिए ही हमारा तो सिंगुलर है और his friends हमारा प्लूरल है, लेकिन हमको वर्ब पहले के अकॉर्डिंग चलाना है, तो हमने वर्ब यहाँ पे पहले के अकॉर्डिंग is singular use कर दिया है। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा है कि not only के साथ क्या यूज करते हैं, बट आल्सो का यूज करते हैं, नाइदर के साथ नॉर का यूज करते हैं और आइदर के साथ और का यूज करते हैं। लेकिन इन, इनके साथ वर्ब का प्रयोग सेंटेंस के दूसरे सब्जेक्ट के अनुसार होगा। देखिए इनके साथ जो वर्ब होगी वो सेंटेंस का जो दूसरा सब्जेक्ट होगा उसके अनुसार हम इसके साथ वर्ब का यूज करते हैं। तो हम एग्जाम्पल में समझते हैं, ज़्यादा समझ में आएगा। हमारा एग्जाम्पल क्या है, देखिए not only है, यहाँ पे बट आल्सो आ गया, हमारा सही हो गया। एक सब्जेक्ट हमारा ये सी हो गया और दूसरा सब्जेक्ट हमारा हर मदर हो गया। तो क्या कह रहा कि not only she but also her mother, तो हमारा एक सब्जेक्ट ये हो गया, मतलब फर्स्ट सब्जेक्ट हमारा ये हो गया और सेकंड सब्जेक्ट हमारा क्या है, हर मदर हो गया, हर मदर हो गया सेकंड सब्जेक्ट। तो हमको वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगानी है, रूल्स में लिखा हुआ कि जो word not only but also either or neither nor इनसे शुरू होंगे तो हम जो वर्ब का यूज करेंगे वो सेकंड, सेकंड सब्जेक्ट के अनुसार लगाएंगे। तो हमारा सेकंड सब्जेक्ट क्या है, हर मदर, जो कि एक सिंगुलर है, तो हम यहाँ पे इसका यूज कर देंगे, जो बिल्कुल सही है। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, नाइदर नॉर, नीदर नॉर है, तो neither Rahul nor his friends. तो देखिए यहाँ पे राहुल फर्स्ट सब्जेक्ट है और his friends second subject है, तो हमको वर्ब सेकंड सब्जेक्ट के अनुसार लगानी, जो कि ये प्लूरल है, तो हमने यहाँ पे आर का यूज कर दिया है, जो बिल्कुल सही है। I hope आप लोग को समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, यूज ऑफ लेस्ट।
देखिए लेस्ट के साथ हमेशा शुड का यूज होता है, कभी भी आप लेस्ट के साथ will, would, shall इन सब चीज़ों का यूज कभी मत कीजिए। लेस्ट के साथ हमेशा आपका शुड आएगा, ये आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए, लेस्ट के साथ हमेशा शुड आएगा। चल इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं। एग्जाम्पल क्या है, रन फास्ट, क्या है, run fast lest you will miss the train. तो यहाँ पे देखिए विल है तो इसको हम रिमूव कर देंगे, run fast lest you would you should miss the train जो हमारा सही होगा। देखते हैं इसके, run fast lest you should, run fast lest you should miss the train जो सही है। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स है, हम इसको एग्जाम्पल में समझेंगे। तो क्या इसके क्या एग्जाम्पल्स हैं देखते हैं। Not only Sandeep, not only Sandeep is intelligent but also smart. तो आप लोग एग्जाम्पल एक बार सही से पढ़ लीजिए, फिर हम इसके बारे में बताते हैं। देखिए इसमें देखो कंजक्शन में दो भाग हैं, कंजक्शन में दो भाग हैं, एक क्या है हमारा, एक हमारा क्या है not only और दूसरा क्या है हमारा बट आल्सो। तो इसमें कंजक्शन के दो पार्ट हैं, क्या है, एक है not only और दूसरा है बट आल्सो। अब पहला पार्ट जिन पार्ट ऑफ स्पीच के पहले होगा तो सेकेंड वाला भी पार्ट भी उसी पार्ट ऑफ स्पीच के पहले होना चाहिए। अब देखिए पहला पार्ट हमारा जो कंजक्शन not only, ये जिस पार्ट ऑफ स्पीच के पहले होगा, हमारा संदीप है तो संदीप एक नाउन है तो ये नाउन के पहले है तो दूसरा भी हमारा किसके पहले होना चाहिए, नाउन के पहले होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखिए स्मार्ट है जो हमारा एक एडजेक्टिव है, तो देखिए क्या कह रहा कि जो पहला पार्ट होगा वो जिस पार्ट ऑफ स्पीच के पहले होगा तो दूसरा भी हमारा उसी पार्ट ऑफ स्पीच के पहले होना चाहिए। तो देखिए भाई साहब यहाँ पे तो गलत हो गया, क्योंकि यहाँ पे एक नाउन है और not only जो हमारा नाउन के पहले है और बट आल्सो हमारा क्या है एडजेक्टिव के पहले है। तो यहाँ पे मतलब एक नाउन है और ये तो क्या हुआ कि आप लोग की ये जो पार्ट ऑफ स्पीच के पहले होना चाहिए ये कंडीशन तो नहीं है। तो हम अब दूसरा देखते हैं, क्या जो not only, अब हम दूसरा चेक करते हैं स्मार्ट जो है बट आल्सो जो हमारा, तो हम सेकंड ऑप्शन से चलते हैं। तो सेकंड ऑप्शन हमारा क्या है स्मार्ट। स्मार्ट हमारा क्या है कि एडजेक्टिव है, तो बट जब बट एक एडजेक्टिव है तो हम दूसरा एडजेक्टिव को ढूंढेंगे, तो हमारा दूसरा एडजेक्टिव क्या होगा, इंटेलिजेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इंटेलिजेंट। तो हम क्या कर देंगे कि not only को इंटेलिजेंट पे सेट कर देंगे तो हमारा ये सही हो जाएगा। तो हमारा क्या होगा कि Sandeep is not only intelligent but also smart हो जाएगा। तो अब हमने देखा कि not only Sandeep के पहले, जो कि संदीप एक नाउन है, not only Sandeep के पहले जो कि संदीप एक नाउन है और बट आल्सो स्मार्ट के पहले है जो कि एक एडजेक्टिव है। अब हमने देखा कि हमारे पास केवल एक नाउन है, तो अब हमने क्या देखा कि हमारे पास केवल एक नाउन है केवल एक नाउन है, हमारा सेंटेंस पहले वाले के अनुसार नहीं सेट होगा, क्योंकि हमारे पास एक ही नाउन होगा तो उसके पहले के अनुसार सेट नहीं होगा। अब इसमें देखते हैं, इसमें दो एडजेक्टिव है, इसमें हमने देखा कि दो एडजेक्टिव है, एक इंटेलिजेंट है, एक स्मार्ट है, ठीक है, दो एडजेक्टिव है, जबकि स्मार्ट भी एक एडजेक्टिव है, तो हम not only को इंटेलिजेंट के पहले लगा देंगे, not only को इंटेलिजेंट के पहले हम सेट कर देंगे, तब हमारा सेंटेंस सही हो जाएगा। तो I hope आप लोग को ये समझ में आया होगा। तो अभी नेक्स्ट करवाते हैं, नेक्स्ट में भी आप लोग को क्लियर हो जाएगा। देखिए not only, not only he cheated his friends but also his parents. अब देखिए इसमें क्या है कि देखिए इसमें not only का यूज प्रोनाउन के पहले हुआ है, ठीक है, यहाँ पे बट आल्सो का यूज यहाँ पे क्या हुआ है, नाउन के पहले हुआ है। तो क्या करेंगे हम, not only को भी यहाँ पे नाउन के पहले कर देंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, देखिए his friends के पहले हमारा बट आल्सो का यूज हुआ है, तो ये जो कि एक नाउन है, तो दूसरा नाउन हमारा क्या है, his friends है, और पह-, पहला नाउन हमारा his friends और दूसरा नाउन क्या है, सॉरी his parents है। तो हम not only को his friends के पहले सेट कर देंगे, तो हमारा सही क्या होगा, ही चीटेड, क्या होगा, he cheated not only his friends first और बट आल्सो his parents, जो हमारा सही हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, क्या है, they neither need food nor shelter. अब यहाँ पे देखिए नीड हमारा क्या है, एक वर्ब है, क्या है, एक वर्ब है, और हमको दूसरे वर्ब की आवश्यकता है, किसकी, नीदर हमारा नी-, नीड क्या हमारा एक वर्ब है, अब हमको दूसरे वर्ब की आवश्यकता है यहाँ, जो कि यहाँ पे फूड एक नाउन है और शेल्टर एक नाउन है, तो हमारा दूसरा वर्ब इसमें नहीं है। तो देखिए नॉर का यूज जब हम नाउन के पहले किए हैं तो नाइदर का यूज भी हम नाउन के पहले कर देंगे। तो यहाँ आप देख लीजिए they need neither food nor shelter, जो हमारा सही है। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, नो वन नोबडी नथिंग। हाँ, ये जो हमारे वर्ड्स हैं, ये जो हमारे वर्ड्स हैं नो वन नोबडी नथिंग, इनके साथ बट का यूज़ कर, करते हैं, जो आप लोग ऐसे याद रखिएगा कि नो वन नोबडी नथिंग, इनके साथ हम प्राय बट का यूज करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट हमारा क्या है, सेल्डम आर नेवर का यूज होता है, ना कि सेल्डम आर इवर का यूज होता है। हाँ, ये हमने भी जब मतलब आज के दो तीन साल पहले हमने एग्जाम दिया था एयरफोर्स का, तो उस एग्जाम में ये पूछा गया था कि seldom or ever, seldom or ever करके आया था, जो कि गलत था, तो हमने सेल्डम आर नेवर कर दिया था। तो यहाँ पे सेल्डम आर नेवर का यूज होता है, ना कि सेल्डम आर इवर का यूज होता है। तो ये आप अपने माइंड में सेट कर लीजिए कि कहीं पे सेल्डम आर इवर आ जाए तो वो गलत होगा, सेल्डम आर नेवर हमको कर देना है। तो हम इसके एग्जाम्पल को देख लेते हैं। देखिए she seldom or never write to us, जो सही है, तो सेल्डम आर नेवर आप लोग ध्यान रखिएगा। दूसरा हमारा क्या है, सेल्डम इफ इवर का यूज होता है, ना कि सेल्डम इफ नेवर का होता है। तो सेल्डम इफ इवर का यूज आप लोग हमेशा याद रखिए, क्योंकि सेल्डम इफ नेवर का यूज नहीं होता। एग्जाम्पल हम चेक कर लेते हैं। एग्जाम्पल हमारा क्या है, she seldom if ever goes to the picture. तो देखिए यहाँ पे सी सेल्डम इफ इवर का यूज हमने कर दिया है, गोज टू द पिक्चर। तो यहाँ पे आप याद रखिए कि सेल्डम इफ इवर होता है, सेल्डम इफ नेवर नहीं होता है, जो कि एक जो कि गलत होता है, ठीक है। अब आप लोगों का कंजक्शन चैप्टर पूरी तरह से फिनिश हो गया। अब आपको हम इससे क्वेश्चन करवाएंगे, तब तक आप लोग वीडियो को शेयर करें और part one, part two, part three को अच्छी तरह से रिवाइज करें। And also like this video. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।